आज के हम इस वीडियो में फुल्ली टैक्सेबल अलाउंस, पूर्णतः करयोग्य भत्तों के बारे में अध्ययन करेंगे। पूर्णतः करयोग्य भत्ते कौन-कौन से हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आती है कि फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेस का कैलकुलेशन किस तरीके से होगा। मैंने बताया, पहले भी बताया मैंने आपको कि अलाउंसेस थ्री तीन तरीके से डिफाइन किए गए हैं। पूर्णतः करमुक्त भत्ते, फुल्ली टैक्स फ्री अलाउंसेस। तो मैंने उस वो बताए थे आपको, फॉरेन अलाउंसेज होता है, हाई कोर्ट के जजेस को जो अलाउंसेस दिए जाते हैं वो एक स्पेशल एक्ट के थ्रू एग्जेम्प्ट होते हैं। कर्तव्य पालन हेतु किए गए व्ययों की पूर्ति हेतु विशिष्ट भत्ते होते हैं अपने पास, ठीक है। और उसके बाद में ट्रैवलिंग अलाउंसेज होता है, डेली अलाउंसेज होता है, कन्वेंस अलाउंसेज होता है, हेल्पर अलाउंसेज होता है, एकेडमिक एंड रिसर्च अलाउंसेज होता है। ये क्या है, फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेज होता है। तो ये मैंने जो आपको बताई है अलाउंसेज, ये क्या होता है, एक तरीके से क्या होता है, रिम्बर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस टाइप के अलाउंसेज है, या स्पेशल एक्ट के थ्रू एग्जेम्प्ट किए हुए हैं। फिर उसके बाद में आता है पार्टली टैक्स फ्री अलाउंसेज, जिसमें मैंने बताया था आपको हाउस रेंट अलाउंस का कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं कि पार्ट, अब जैसे क्या होता है कि फुल्ली जो टैक्स फ्री था उसमें कैलकुलेशन में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि फुल्ली टैक्सेबल को इनकम फ्रॉम सैलरी में, जो इनकम फ्रॉम सैलरी का मतलब यहाँ हो गया टैक्सेबल सैलरी, तो फुल्ली टैक्स फ्री है तो उसको क्या करते हैं अपन एक्सक्लूड कर देते हैं, उसको कैलकुलेशन में लेंगे ही नहीं। तो वहाँ पे भी अपनी ये समस्या नहीं होती कि टैक्स फ्री अलाउंसेस को किसी प्रकार के कोई गणना करने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन ये हमें पहली बात तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये टैक्स फ्री है, तभी अपन उसको इग्नोर कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते। तो इस प्रकार के अलाउंसेस, ये अलाउंसेस को अलग-अलग क्लासिफिकेशन करना भी आना चाहिए कि ये टैक्स फ्री है, ये पार्टली है या फिर फुल्ली टैक्सेबल है। अब उसके बाद में आता है पार्टली टैक्स फ्री, जिसे मैंने बताया एच आर ए होता है, एंटरटेनमेंट अलाउंसेज होता है, चिल्ड्रंस एजुकेशन अलाउंसेज होता है, चिल्ड्रंस हॉस्टल अलाउंसेज होता है। इस तरीके के अलाउंसेज हैं। ये क्या होता है कि पार्टली टैक्स एक लिमिट तक तो क्या होता है टैक्स फ्री होता है, और उसके अतिरिक्त यदि नियोक्ता अपने कर्मचारी को कुछ भुगतान कर रहा है तो बाकी का अमाउंट क्या होगा, टैक्सेबल होगा। लेकिन यहाँ पे एक, एक चीज़ और ध्यान देने वाली है कि ऐसे भत्तों के लिए कर मुक्ति की राशि का, यदि एक करमुक्त राशि है तो उसको जो एक्चुअल में एक्सपेंसेस हो रहे हैं उनको क्या होता है, इग्नोर करते हैं, उनका ध्यान नहीं देते। जैसे चिल्ड्रंस एजुकेशन अलाउंसेस में मान लीजिए आपकी जैसे सौ रुपये प्रति बच्चा एग्जेम्प्ट है दो बच्चों तक, है ना, ठीक है। अब उस केस में यदि बच्चे की स्टडी पे पचास रुपये खर्च हो रहा है मान लीजिए, है ना, तो उस केस में भी अपन क्या करेंगे, उसको छूट क्या करेंगे, अधिकतम दो बच्चों की सौ रुपये, उसमें क्या क्या करेंगे, उस खर्चों का ध्यान नहीं रखा जाएगा, ठीक है। अब होता क्या है कि इसमें भी एक चीज़ है कि जैसे सौ रुपये प्रति बच्चे पे यदि एग्जेम्पशन है और अलाउंसेस अस्सी रुपये मिल रहा है, तो जो दोनों में से कम होता है उसकी क्या मिलेगी, छूट मिलेगी। तो यहाँ पे ये भी आपको ध्यान रखना है। अब आता है partly tax free partly taxable. तो इसमें क्या कर, करना पड़ता है, पार्टली टैक्स फ्री और पार्टली टैक्सेबल में कैलकुलेशन करके एग्जेम्प्ट अमाउंट निकालनी पड़ती है। टोटल अमाउंट से क्या करेंगे, एग्जेम्प्ट अमाउंट क्या कर देंगे, लेस कर देंगे, और उसके बाद में जो बचेगा वो क्या होगा, टैक्सेबल अमाउंट। अब यहाँ पे आता है पूर्णतः कर योग्य भत्ते, फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेस। पहली बात तो जो पूरे के पूरे ही कर योग्य हैं, तो उस केस में क्या होगा कि वो जो भी पूरी अमाउंट है वो क्या होगी, उस इनकम फ्रॉम टैक्सेबल सैलरी में इंक्लूड होगी, उसको उसमें जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कैलकुलेशन वाला तो कोई बिंदु रहा ही नहीं, लेकिन यहाँ पे अपने को ध्यान देने वाली बात है कि ऐसे कौन से अलाउंसेज हैं जो फुल्ली टैक्सेबल है। यदि आपको ये पता ही नहीं होगा तो आप किस प्रकार से कैलकुलेट कर पाओगे। तो सबसे पहले आता है, जैसे मैंने बताया था कि बेसिक होता है, उस बेसिक पे क्या डीए। अब यहाँ पे अपने पास बहुत सारे पॉइंट दिए हुए हैं अलाउंसेस के, लगभग 18-19 पॉइंट है अपने पास, है ना। तो इसमें से कई भत्ते होते हैं और ये अपनी नॉलेज के लिए अपन इसको ध्यान रखेंगे, और मैं मेन मेन भत्ते हैं उनकी अपन विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। बेसिक के बाद पहला भत्ता आता है डियरेंस अलाउंस, महंगाई भत्ता। ये सरकारी कर्मचारी को भी दे होता है, प्राइवेट को भी कई बार क्या होता है कंसोलिडेट सैलरी दी जाती है, या एक तरीके से इस महंगाई को इंडेक्स को इस तरीके से जोड़ दिया जाता है परसेंटेज बेस पे। तो जैसे सरकारी कर्मचारी होता है तो उसका एक परसेंटेज बेस होता है बेसिक का, जैसे बारह परसेंट सत्रह परसेंट इस तरीके से। तो ये क्वेश्चन में आपको दिया होगा बेसिक का, तो पहले बेसिक अमाउंट निकालनी, उस पर डीए निकालना। तो डीए क्या होगा, फुल्ली टैक्सेबल होगा, पूरा का पूरा अपन उस इनकम फ्रॉम टैक्सेबल सैलरी में इंक्लूड करेंगे। सेकंड नंबर का आता है सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस, सीसीए भी बोलते हैं इसको। ये भी है ना सरकारी कर्मचारी को भी मिल सकता है, प्राइवेट सेक्टर में भी ये बाइफर्केशन करके रखते हैं। तो ये जैसे कोई शहर है, जैसे बड़े शहर होते हैं जहाँ एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे जैसे अपनी राज्य सरकार सीसीए देती है, जैसे जयपुर का, जयपुर के लिए देती है, अजमेर के लिए देती है, बीकानेर के लिए देती है, जोधपुर के लिए देती है, कोटा के लिए, इनके शहरों के लिए सीसीए देती है। एक फिक्स अमाउंट है कि जैसे चार सौ, छः सौ इस तरीके की रेट्स हैं, तो वो, वो भी अलाउंसेस क्या होगा, पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा।
फिर आता है ग्रामीण भत्ता, रूरल भत्ता। अब कई बार क्या होता है कि जैसे डॉक्टर वगैरह होते हैं तो या फिर और किसी पोस्ट पे कोई अधिकारी कर्मचारी है तो वो क्या होते हैं, शहर शहर में नौकरी करना ज़्यादा पसंद करते हैं। सरकार प्राइवेट सेक्टर में भी क्या होते हैं, उनके रूरल अलाउंस दिया जाता है उनको मोटिवेट करने के लिए। तो इस प्रकार का अलाउंस भी क्या, अलाउंसेस भी क्या होगा, फुल्ली टैक्सेबल होगा। मेडिकल अलाउंसेस फोर नंबर पे, मेडिकल अलाउंसेस का मतलब यहाँ पे हो गया कि मेडिकल खर्चे के लिए कुछ विशेष रूप से उसको मंथली पैसा दिया जा रहा है, ना कि मेडिकल का कोई खर्चा हो रहा है उसका पैसा, वो अलाउंसेस फिक्स है। मेडिकल एक्सपेंसेस का रिम्बर्समेंट करना अलग चीज़ है, मेडिकल अलाउंसेस का है, खर्चा हो रहा है कि नहीं हो रहा वो एक अलग विषय है। जैसे एच आर ए में होता है, एच आर ए में एच आर ए दे रहा है, अब वो खर्चा हो रहा है कि नहीं हो रहा वो एक अलग बिंदु होगा। फिर आता है सर्वेंट अलाउंस, यदि किसी सर्वेंट को रखने के लिए कोई अलाउंस, अब सर्वेंट अलाउंस का मतलब उसको सर्वेंट रखने के लिए अलाउंसेस दिया जा रहा है, वो सर्वेंट रख रहा है कि नहीं रख रहा वो एक अलग विषय हो गया। इसी तरह से proctorship allowances, wardership allowances, project allowances. फिर आता है डेपो, ये मैंने जो आपको बताई ये अलाउंसेस, इनका कम ही वर्णन मिलता है। अब आता है डेपुटेशन अलाउंसेस, प्रतिनियुक्ति भत्ता, ये भी आपके आ सकता है। प्रतिनियुक्ति का आता है कि जैसे एक कोई एक विभाग में काम कर रहा है, यदि वो किसी दूसरे विभाग में चला जाता है अपने जो भी पेरेंटल डिपार्टमेंट से किसी दूसरे विभाग में, तो उसको एक फिक्स परसेंटेज या फिक्स अमाउंट डेपुटेशन अलाउंसेस के रूप में मिलेगा, तो वो भी क्या होगा, फुल्ली टैक्सेबल होगा। ओवर टाइम अलाउंसेस, कोई और समय से अधिक यदि कोई काम कर रहा हो तो उसको over time allowances. Interim relief, interim relief जब सरकार जैसे पांचवा वेतनमान आया था उस समय सरकार ने डीए, डीए और इंटरिम रिलीफ नाम का एक आईआर नाम से कुछ सौ रुपये पचास रुपये इस तरह की इंटरिम रिलीफ दी थी सभी कर्मचारियों को। ये भी क्या है, फुल्ली टैक्सेबल है। टिफ़िन अलाउंसेस, टिफ़िन के लिए allowances, family allowances, lunch allowances. फिर उसके बाद आता है नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंसेस। तो नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंसेस ये डॉक्टरों को दिया जाता है, जो डॉक्टर प्रैक्टिस नहीं करते उनको ये अलाउंस, वो सर्टिफिकेट देते हैं, उसके बेस पे इनको ये अलाउंसेस दिया जाता है। हार्ड ड्यूटी अलाउंसेस, किसी यदि कोई ऐसे कार्य में लगा हुआ है जहाँ पे जोखिम ज़्यादा है तो उसको हार्ड ड्यूटी अलाउंसेस दिया जाता है, जैसे आर्मी वगैरह पुलिस वगैरह में इनमें। टेलीफोन अलाउंसेस, किसी अपने खर्चे के लिए किसी प्रकार का अलाउंसेस दिया जाता है वो टेलीफोन अलाउंसेस। गार्ड भत्ता, guard allowances, security allowances and dog allowances, इस प्रकार के ये क्या है, फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेस हैं।
तो यहाँ पे मैं मुख्य मुख्य अलाउंसेज आपको बता देता हूँ जिसका आपको विशेष तौर पे राख ध्यान रखना है और एक क्वेश्चंस में भी आता है। तो इसमें एक तो महंगाई भत्ता, डियरेंस अलाउंसेज, ये क्या है, फुल्ली टैक्सेबल है, इसका विशेष ध्यान रखना है, ये हर क्वेश्चन में लगभग आता ही आता है। फिर आता है city compensatory allowances, rural allowances, medical allowances, फिर उसके बाद में आता है deputation allowances, over time allowances और नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंसेस। वैसे मुख्य मुख्य आपके महंगाई भत्ता और सीसीए आ सकता है, सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। तो इस प्रकार के इन अलाउंसेस को आप एक चार पांच बार देखोगे, क्वेश्चन सोल्व करोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन-कौन से अलाउंसेस होते हैं। लेकिन आपको महंगाई भत्ता, सीसीए और ग्रामीण भत्ता, इनका विशेष ध्यान रखना है कि ये क्या होगा, पूरा की पूरी अमाउंट क्या होगी, टैक्सेबल होगी।